साथियों, जय भीम, जय भारत, जय संविधान। जितने भी साथी हैं, लाइव से जुड़ जाएँ। साथियों, जिस प्रकार से पूरे प्रदेश के जो लोग हैं, जो हमारे साथी हैं, युवा साथी जो तैयारी कर रहे हैं, आप सभी को एक बार मेरा क्रांतिकारी सैल्यूट। और पूरे प्रदेश के जितने भी हमारे जो समस्त हमारे बहुजन समाज के जो संगठन हैं, उनको मेरा क्रांतिकारी सैल्यूट, जय भीम। साथियों, जिस प्रकार से जिस प्रकार से जो सरकार यहाँ पर मध्य प्रदेश के अंदर, भोपाल के अंदर तानाशाही कर रही है, वह बेहद चिंताजनक है। और जब हम लोगों ने परमिशन के लिए पिछले नौ तारीख को अप्लाई कर दिया था, उसके बाद सरकार ने जो है परमिशन अभी तक हम लोगों को नहीं दी। आज हम लोग प्रशासन के अधिकारियों से मिले, यहाँ के भोपाल पुलिस कमिश्नर से मिले, डीसीपी से मिले, हम लोग जितने भी जो तमाम अधिकारी हैं, हाँ, सब लोगों से हम लोग मिल रहे हैं। जहाँ पर हम लोगों ने जगह चिन्हित की है, उस जगह पर सरकार को बड़ी एलर्जी है। तो ये जो तानाशाही है, ये तानाशाही हम लोग चलने नहीं देंगे। आखिर भोपाल के अंदर क्या सिर्फ भाजपा कांग्रेस को ही रैली करने का अधिकार है? क्या सिर्फ भाजपा कांग्रेस के लोग ही रैली कर सकते हैं? ये जो तानाशाही है बिल्कुल चलने नहीं दी जाएगी साथियों। इस महत्वपूर्ण जानकारी के साथ में इसलिए आपसे मैं लाइव आया हूँ कि ताकि आपको मैं बता सकूँ कि प्रदेश सरकार क्या कर रही है। लेकिन साथियों, आप लोग तैयारी कीजिए, हम और हमारी लीगल टीम यहाँ पर परमिशन में लगी हुई है। हम लोग सरकार से लड़कर परमिशन लेंगे। हमारे साथियों ने बहुत सारे साथियों की कॉल्स आए हैं और काफ़ी उत्साह है 12 फरवरी को लेकर, काफ़ी उत्साह है, काफ़ी एनर्जी है। और पूरे प्रदेश भर से जो फ़ोन्स कॉल आ रहे हैं, ये एक आ, बहुत ही तारीफ़ काबिल है और सब लोग अपने अपने स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। साथियों, जल्द ही परमिशन हो जाएगी और आप सभी साथियों को बड़ी भारी संख्या में आना है। आज अधिकारियों से हमारी बात हुई है, अधिकारियों को फिर हमने दो टुक में कह दिया कि भाई अगर अगर ये चीज़ें अगर इस प्रकार से चली तो हम बर्दाश्त कतई नहीं कर पाएँगे। जो लोग 12 फरवरी को आने वाले हैं, हमें लगता है कि हमारे साथियों को बहुत जल्दी बुलाना बुलाना पड़ेगा। तो मध्य प्रदेश के साथियों, भीम आर्मी आज़ाद समाज पार्टी के साथियों, हमारे S C S T O B C के साथियों और जितने भी हमारे जो सामाजिक संगठन हैं, जयस है, हमारे ओबीसी महासभा है, हमारे जो सामाजिक संगठन है, तमाम समस्त जो बहुजन समाज के जो संगठन हैं, जिन्होंने इस आंदोलन को, इस सामाजिक न्याय यात्रा को समर्थन दिया है, मैं उनका दिल की गहराइयों से धन्यवाद करूँगा कि आप लोगों ने स्वतंत्र भारत के अंदर सबसे बड़े आंदोलन को, सबसे बड़ी यात्रा को, सबसे बड़े सामाजिक न्याय की पहल को आपने समर्थन किया है। और आप तैयारी कीजिए 12 फरवरी की, जोरों शोरों से। आप लोग गांव-गांव जाइए, आप लोग शहर-शहर जाइए, घर-घर जाइए, आप लोग ये संकल्प लीजिए आप लोग कि हर घर से एक सदस्य, हर घर से मध्य प्रदेश के जितने भी हमारे साथी हैं, S C S T O B C अल्पसंख्यक, जो भी संविधान में आस्था रखता है, संकल्प लीजिए कि हर घर से एक सदस्य हमारे साथी आ जाए इस संविधान बचाने की लड़ाई में, आरक्षण बचाने की लड़ाई में, हक अधिकार बचाने की लड़ाई में। और मैं डिक्लेयर करना चाहता हूं कि जो हमारे संविदा कर्मचारी जो साथी हैं, जिनकी मांग है कि भाई उनको नियमित किया जाए, हमारे मजदूर भाई है, हमारे किसान भाई हैं, हमारी माता बहनें हैं, हमारे जो छात्र भाई हैं जिनकी स्कॉलरशिप नहीं डली है, हमारे वो छात्र भाई हैं जिन्होंने एग्जाम दी है लेकिन अभी तक तो सरकार ने रिजल्ट घोषित नहीं किया है। तो इन सब मांगों को लेकर हम लोग यहाँ पर सामाजिक न्याय यात्रा निकाल रहे हैं और ये सारी मांगें हम लोग सरकार के समक्ष रखने वाले हैं। अब सरकार को यह डर है, सरकार के लोग क्या कहते हैं? सरकार के लोग ये कहते हैं कि भाई आप कितने लोग आ रहे हैं, हम लोग कहाँ से मैनेजमेंट करेंगे, क्या करेंगे। तो भाई हमने कह दिया कि भाई क्या नरेंद्र मोदी और अमित शाह जी की रैली के लिए लोग आपने रख रखे हैं मैनेजमेंट करने के लिए? क्या हम प्रदेश के अंदर अकेले शिवराज सिंह चौहान रैली कर सकते हैं? ये जो तानाशाही है, ये मध्य प्रदेश के अंदर बहुजन समाज का व्यक्ति बर्दाश्त नहीं करेगा।
और हम लोगों ने ठान लिया है कि हम लोग अब पीछे हटने वाले नहीं हैं। साथियों, जितनी भी जो अपडेट होगी 12 फरवरी को लेकर, मैं समय समय पर आपके सामने लाइव आता रहूँगा और चीज़ें बताता रहूँगा। लेकिन आप लोगों की जो मेहनत है, आप लोग जो तैयारी कर रहे हैं, मैं उसको सैल्यूट कर रहा हूँ। मध्य प्रदेश के लोग, मध्य प्रदेश के साथियों, ये पूरे देश के अंदर हमें ताकत दिखाने का एक मौका मिला है। हमें ये सरकार को बताने का मौका मिला है कि अगर वो लोग आरक्षण के समर्थन में है, आरक्षण के खिलाफ है, तो हम लोग आरक्षण के समर्थन में हैं। बिल्कुल, हमारे मुकेश संजोदिया भाई हैं, होमगार्ड जवानों को भी सरकारी करने की बिल्कुल बिल्कुल आपकी भी हम लोग मांग रखेंगे। हमने रखी है हमारे पुलिस भाइयों की मांग कि भाई उनको सरकारी छुट्टी दी जाए। इसको लेकर हम हमारे सामने एक सुझाव भी आया है कि सरकारी छुट्टी क्यों नहीं मिलती। सरकारी छुट्टी इसलिए नहीं मिलती पुलिस वालों को कि भाई बल कम है। तो प्रदेश सरकार से हम यही मांग रखेंगे कि भाई पुलिस की संख्या की भर्ती की जाए और उसका बल बढ़ाया जाए। मध्य प्रदेश में आप चाहे कहीं पर भी हो, आप चाहे पैदल निकलें, आप चाहे गाड़ियों से निकलें, आप चाहे बाइक से निकले, फोर व्हीलर से निकले, बसों से निकले, चाहे ट्रेन से निकले, लेकिन आप आइए साथियों, क्योंकि आज अगर आप एकजुट होकर भोपाल में को नीला करने का काम नहीं करते हैं तो मुझे नहीं लगता कि फिर हमारे हक अधिकारों के लिए हम कभी भी खड़े हो पाएंगे। ये बड़े ये बड़ा आंदोलन है, ये बड़ी लड़ाई है और ये हमें मिलकर लड़ना पड़ेगी। मैं हमारे ओबीसी समाज के साथियों से आग्रह करूंगा कि आप भी ओबीसी महासभा ने जो समर्थन दिया है, आप भी जितने भी हमारे ओबीसी समाज की जितने भी संगठन गठन हैं, आप पूरा तन मन धन से सहयोग कीजिए। हमारे आदिवासी समाज के जितने भी जो संगठन हैं, आप तमाम तन मन धन से संगठन समर्थन कीजिए। हमारे अनुसूचित जाति समाज के जो संगठन है, दलित समाज के जो संगठन है, आप भी इस आंदोलन को तन मन धन से सहयोग कीजिए, क्योंकि ये लड़ाई अकेले किसी की नहीं है, ये लड़ाई पूरे बहुजन समाज की है। और भीम आर्मी इस लड़ाई को अंतिम सांस तक लड़ने का संकल्प लिया है। और मैं सैल्यूट करता हूं मेरे साथियों को कि भाई आप लोगों ने गांव-गांव जाकर जो जनता के अंदर, लोगों के अंदर, हमारी माताओं के अंदर अलग जगाने का काम किया है। आप सभी लोग साधुवाद के पात्र हैं। और जिस प्रकार से आप लोग शादियों में, सामाजिक कार्यक्रमों में जो आप मेहनत कर रहे हैं, जो आप अनाउंसमेंट कर रहे हैं कि भाई 12 फरवरी को धूमधाम से भोपाल चलना है, ये बड़ा एक गौरवशाली विषय है। और जहाँ पर भी शादियाँ हों, जहाँ पर भी सामाजिक कार्यक्रम हो, आप 12 फरवरी के जिक्र को छेड़िए। अब 12 फरवरी के जो सामाजिक जो न्याय यात्रा है उसका चलने का वहाँ पर आह्वान कीजिए। अगर हम लोग इस सामाजिक न्याय यात्रा भोपाल में 12 फरवरी को अगर हम ज़्यादा संख्या नहीं दिखा पाए तो सरकार समझेगी कि भाई ये वर्ग तो मरा हुआ है, जिंदा नहीं है। और हमेशा ये ध्यान रखना है इस चीज़ को कि बलि बकरे की दी जाती, शेर की नहीं। इस लड़ाई में आप लोग तन मन धन से सहयोग कीजिए। हमारे कुछ साथी ऐसे हैं कि जो आना चाहते हैं लेकिन उनके पास में आर्थिक हालत कम है, कमज़ोर हैं, तो अपने अपने क्षेत्र में देखिए, आप अपने आस पड़ोस में देखिए कि भाई कोई साथी जो जो चलना चाह रहा है और अगर उसके पास में आर्थिक व्यवस्था की कमजोरी है तो उसके लिए भी उसको आप साथ बिठा कर लाइए, क्योंकि लोकतंत्र में आपके तोपों तलवारों की गिनती नहीं होती, लोकतंत्र में आपके सरों की गिनती होती है। आपका एक सर आपकी यहाँ पर भोपाल में उपस्थिति शिवराज सिंह चौहान की कुर्सी लाने का काम करेगी साथियों। और ये उन आरक्षण विरोधियों को बता देंगे, बताने का काम करेगी आपकी एक उपस्थिति कि भाई मध्य प्रदेश के लोग या पूरे देश के लोग या बहुजन समाज के लोग, S C S T O B C अल्पसंख्यक समाज के लोग इस आरक्षण बचाने की लड़ाई, मान सम्मान स्वाभिमान बचाने की लड़ाई में जिंदा हैं। अगर आप लोग इस लड़ाई में साथ देते हैं तो मैं से, मैं आपको विश्वास दिलाता हूं साथियों कि आरक्षण हो, चाहे आपके बैकलॉग पद हो, चाहे आपके प्रमोशन में आरक्षण हो, चाहे आपकी जाति का जनगणना हो, चाहे आपके जो, जो, जो छात्रवृत्ति नहीं मिल रही है वो हो, चाहे आपके हॉस्टल संख्या हो, चाहे हमारे आज हमसे मिले तो कुछ पुरा, पुरानी पेंशन के साथी कि पुरानी पेंशन एनपीएस लागू हो, चाहे वो हो, सबकी मांगे पूरी होगी साथियों। और उनसे भी बड़ी चीज, ये लड़ाई मान सम्मान स्वाभिमान की है। और इतना तो लग गया होगा सरकार को भी और आपको भी कि हमारे रहते हुए तो आरक्षण कभी खत्म होगा नहीं।
संविधान के लिए हम लोग अंतिम सांस तक आखिरी खून का कतरा बहाएँगे, लेकिन हम लोग संविधान खत्म होने नहीं देंगे। तो जितने भी साथी हैं, अपने अपने क्षेत्र से तैयारी कीजिए। बहुत ही जल्द हम लोग आपके बीच में अनाउंस करेंगे कि भाई परमिशन के लिए क्या अपडेट है और परमिशन हो जाएगी, क्योंकि हम लोग बाबा साहब डॉक्टर बी आर अंबेडकर की जो उनका जो संविधान है, जो उन्होंने हमें शिक्षा का अधिकार दिया है, वो हम लोग अच्छे से जानते हैं। भारत देश के अंदर, मध्य प्रदेश के अंदर लोकतांत्रिक व्यवस्था में हमें हमारे हक अधिकार की आवाज़ उठाने के लिए कोई भी तानाशाही सरकार हमें रोक नहीं सकती। तो साथियों, आप लोग तैयारी कीजिए। भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी, भाई विनय सिंह जी और हमारे भीम आर्मी के, आर्य समाज पार्टी के, हमारे तमाम S C S T O B C के, अल्पसंख्यक के, हमारे जे एस ओ बी सी के, महा ओबीसी महासभा के और हमारे तमाम सामाजिक संगठन के लोग इस यात्रा में शामिल हो रहे हैं। मैं दिल की गहराइयों से आपको सैल्यूट करता हूँ और आपने जो समर्थन दिया है मैं उसको सलाम करता हूँ और उम्मीद रखता हूँ कि जो लोग समाज के अंदर सोए हुए हैं, जो संगठन जिन्होंने अभी तक समर्थन नहीं किया है, वो तुरंत हमें या आपके इस आंदोलन को समर्थन करें। ये लड़ाई अकेली भीम आर्मी की नहीं है, ये लड़ाई तमाम इस प्रदेश के अंदर, पूरे भारत देश के अंदर जिन जिन व्यक्तियों को आरक्षण का लाभ हो रहा है, जिनके अधिकार छीने जा रहे हैं, जिनकी बहन बेटियों पर एट्रोसिटी हो रही है, जिनको न्याय नहीं मिल रहा है, जिनको छात्रवृत्ति नहीं मिल रही है, जिनको हॉस्टल सुविधा नहीं मिल रही है, जिनकी जो किसान फसल उगा रहा है लेकिन उसको उचित दाम नहीं मिल रहा है, जिनकी जातियों की गणना नहीं हो रही है, जिन बहनों के साथ में घटना होती है लेकिन उनको न्याय नहीं मिलता, तो ऐसे तमाम शोषित वंचित पिछड़ों के हक अधिकारों की लड़ाई है। इस लड़ाई में आप लोग सहयोग कीजिए। उम्मीद करता हूं कि आप लोग आने वाली 12 फरवरी 2023 को अपने घरों से निकलेंगे। एक घर से एक व्यक्ति निकलेगा और मध्य प्रदेश के अंदर भोपाल की गलियों में ये बता देगा कि मध्य प्रदेश का युवा जाग चुका है। जय भीम साथियों, और अगली अपडेट मैं आपको जल्दी दूंगा। आप लोग तैयारी कीजिए 12 फरवरी की, और जिन साथियों ने आने की व्यवस्था नहीं की है वो अपने अपने जो क्षेत्र के जो जिला अध्यक्ष हैं उनसे संपर्क कीजिए। किसी भी प्रकार का सहयोग आपके लिए वो लोग करेंगे और आपको भोपाल आने का काम करेंगे।
हमारी ओर से कल एक नंबर जारी हुआ, बहुत सारे साथियों के, के कॉल्स आ रहे हैं। तो अगर आप लोगों जिन्होंने भी इस लाइव को देख रहे हैं, अगर वो उन्होंने फ़ोन लगाया उस नंबर पे, तो आप लोग ये वो फ़ोन नंबर आपके गाड़ियों की जानकारी देने के लिए जारी किया है। तो आप लोग उस उस कॉल्स पर आप हमारे जो प्रदेश कार्यालय के भीम आर्मी के प्रदेश कार्यालय के जो यहाँ के जो साथी सचिव हैं वो उस कॉल पे अटेंड करेंगे और आपकी जो भी समस्या हो, जो किसी प्रकार की जानकारी हो, तो उस पर आप तुरंत प्राप्त कर सकते हैं। तो मध्य प्रदेश के कोने कोने से एक एक घर से एक एक व्यक्ति निकलना चाहिए। और दूसरी बात, अगर आरक्षण विरोधियों को मुंह तोड़ जवाब देना चाहती हो तो आप लोग अपने घरों की दीवारों पर लिख दो, आरक्षण जिंदाबाद, 12 फरवरी चलो भोपाल। अगर आपको टूटी फूटी राइटिंग आती है तो लिख दीजिए, लेकिन लिखिए जरूर। और स्वतंत्र भारत के ऐतिहासिक आंदोलन में आप लोग शरीक होइए और आप आइए सामाजिक न्याय यात्रा में और दिखा दी सरकार को कि हम लोग आरक्षण और अधिकारों के समर्थन में हैं। हमारे अधिकार हम लोग कभी खत्म होने नहीं देंगे साथियों। जय भीम, जय भीम आर्मी, जय संविधान, जय भारत।